जैसे कि आप लोग यहाँ पर ऊपर में देख रहे हो कि एसआईपी बुक हो गया है फोर्टी लैक्स, है ना। सो, समझदार को इशारा काफ़ी है, अभी भी मौका है। इंडिया का ग्रोथ स्टोरी इंटेक है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। मोदी गवर्नमेंट फिर से आने आ रही है, राइट। फाइनल हो गया है सब कुछ। सो, समझ लीजिए पूरे इंडिया का एसआईपी बुक है ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ और एक्सपेक्टेशन ऐसा है कि और पाँच हज़ार करोड़ ऐड हो जाएगा अप टू दिसंबर 2024 तक। इंडस्ट्री का ऐसा अनुमान है। तो काफ़ी सारे लोग पैसा लगा रहे हैं। आप भी इस जर्नी में मौका मत गवाइए। ऑलरेडी कर रहे हो इन्वेस्टमेंट तो हमारे साथ उसको रिव्यू कीजिए, क्योंकि मेरा फाइनल टच लगेगा तो बेनिफिट तो हंड्रेड परसेंट होगा आपको। सो ARIES AGRO का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं देख रहा हूँ। चार्ट का स्ट्रक्चर एकदम साइलेंट मोड में ये स्टॉक है और ये स्टॉक है ना बहुत बड़े बड़े इम्पल्स देता है। तो जब जब ऐसे बड़े बड़े मूव आते हैं उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है। आप लोग यहाँ पर भी देखिए, प्रॉफिट बुकिंग देखा, बढ़ गया, वापस प्रॉफिट बुकिंग देखा, बढ़ गया, वापस प्रॉफिट बुकिंग देखा। सो, ये स्टॉक का इसी तरह से उतार चढ़ाव हो रहा है, करेक्ट। यहाँ पर जिस तरह का मैं चार्ट का स्ट्रक्चर देख रहा हूँ, थोड़ा टाइम पास हो सकता है ये स्टॉक के अंदर। इमीडिएट लेवल के ऊपर मुझे लगता नहीं है कि एकदम से स्टॉक्स निकल जाएगा, बट जो नॉर्मल एनालिसिस जो लोग जानते हैं वो लोग आपको ऐसा भी बोलेंगे कि अभी देखो यहाँ पर हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनेगा और जैसे ही ये ब्रेक होगा स्टॉक फाड़ डालेगा, करेक्ट। बट वो सब नॉर्मल टेक्निकल एनालिसिस है, कई बार वो चलता है, कई बार नहीं चलता है। आपको precise entry and stop loss वो मेथड से आपको नहीं देखने को मिलेगा, करेक्ट। और मिलेगा तो भी आपका रिस्क रिवर्ड रेशियो अच्छे से मैच नहीं होगा। देखो स्टॉक मार्केट में काम करना है तो रिस्क रिवर्ड रेशियो के ऊपर आप सभी लोग फोकस कीजिए। यहाँ पर जिस तरह का, का चार्ट का स्ट्रक्चर मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, चार्ट का स्ट्रक्चर ओके है और कुछ बहुत ही बेहतरीन नहीं है, राइट। बट अभी रिसेंटली ये मंथ के अंदर काफ़ी अच्छे से लेवल्स यहाँ पर ट्रिगर हुए हैं और एंट्री भी काफ़ी बढ़िया थी, काफ़ी बढ़िया एंट्री थी। बट वो एंट्री ऑलरेडी अभी हो चुकी है, मिस हो चुकी है। सो हमें क्या करना चाहिए, मैं आपको दो अभी जो भी मैं सजेशंस आपको दे रहा हूँ, मेरे लेवल शायद ही लोअर लेवल पे आएंगे ऐसा मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा है। बट मैं जिस तरह से आपको अलोकेशन बताता हूँ, किसी को वही अलोकेशन के साथ काम करना है तो ही आप काम कीजिएगा, करेक्ट। थर्टी परसेंट क्वान्टिटी आपको टू सिक्सटी फोर के आसपास जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है यहाँ पर ही आप लोग ले लो। और सेवेंटी परसेंट क्वान्टिटी आपको बाय करना है समवेयर अराउंड two hundred and fifty rupees. चौदह रुपये नीचे अगर ये आता है तो टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आप अनदर सेवेंटी परसेंट क्वान्टिटी बाय कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना पड़ेगा वह टू हंड्रेड एंड फोर्टी का। सो ARIES AGRO अगर लोअर लेवल आता है तो ही हम ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे। करंट मार्केट प्राइस पे क्वांटिटी कम रखा है क्योंकि रिस्क रिवर्ड रेशियो अपने फेवर में नहीं है। तो एक बार इंडिकेटर के ऊपर भी हम थोड़ा देख लेते हैं कि इंडिकेटर में किस तरह से गाइड किया है, करेक्ट, और देखते हैं किस तरह से किया है इंडिकेटर ने गाइड। सो बड़ी टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर पहले तो देख लेते हैं। तो कंटिन्यूस बाय का सिग्नल कंटिन्यू है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। इवन वीकली टाइम फ्रेम के ऊपर भी जो यहाँ पर टाइम पास हो रहा था वो ख़त्म हो गया है और बाय का सिग्नल चालू है, राइट। तो वही वजह से और डेली चार्ट्स के ऊपर भी देखो बाय का सिग्नल अभी कंटिन्यू चालू है, कोई प्रॉब्लम है नहीं। सो उस वजह से भी और मैं जिस तरह का चार्ट का एक्सपीरियंस है मेरे पास उस तरह से भी मैंने बताया है। प्राइस एक्शन आप लोग देखिएगा, काम कीजिएगा, फ़ायदा ज़रूर से होगा दोस्तों आपको।